बच्चों बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की। क्वेश्चन नंबर 12 में क्या बोला जा रहा है? A solid cylinder of mass 20 kg। जो डाटा आपको दिया जा रहा है वो डाटा आप लिख लीजिए। देखो डेटा में क्या है आपके पास। सबसे पहले तो क्वेश्चन को मैंने थोड़ा सा पढ़ा और जो मुझे थोड़ी इंफॉर्मेशन मिली मैंने नोट डाउन कर ली। पहले क्या है? मास। किसका मास है? मास ऑफ सॉलिड सिलेंडर। तो मैंने लिख दिया सॉलिड सिलेंडर का मास m is equal to मुझे मिल गया है 20 kg। Clear. Rotates about axis with angular speed. Angular speed का नोटेशन क्या होता है? ओमेगा होता है। तो मैं लिखता हूं angular speed, angular speed omega मिल गई। ये क्या है? 100 radian per second, 100 radian per second, ये दो यूनिट मिल गई। और क्या दिया गया? रेडियस ऑफ सिलेंडर, ये भी नोट कर लीजिए आप, रेडियस ऑफ सिलेंडर, आपको ये इंफॉर्मेशन मिल गई। रेडियस ऑफ सिलेंडर क्या होती है? आर। आर आपके पास है 0.25 मीटर। सारी क्वांटिटीज जो दी गई हैं वो सब एमकेएस में है। अच्छा है, क्या पूछा गया? Kinetic energy associated with rotation of cylinder. तो rotational kinetic energy of cylinder पूछी गई है। तो रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी क्या होती है? रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी, जो काइनेटिक एनर्जी होती है वो होती है 1/2 I omega square. ये रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी होती है। इसके लिए आई चाहिए, ओमेगा चाहिए, निकल आएगा, लेकिन पहले आई तो निकालना पड़ेगा। चलो और क्या पूछा गया है आपसे? पूछा गया है what is the magnitude of angular momentum. आपसे एंगुलर मोमेंटम पूछा जा रहा है। तो एंगुलर मोमेंटम, जरा इसका देखो क्या फॉर्मूला होता है। मोमेंटम ये होता है L, L equal to होता है आई ओमेगा। तो आप देख रहे हो कि अगर काइनेटिक एनर्जी निकालो, काइनेटिक एनर्जी निकालोगे तब भी आई चाहिए, तब भी आई चाहिए आपको, और एंगुलर मोमेंटम निकालेंगे तब भी आई चाहिए। इसका मतलब पहले आई निकालना जरूरी है, तो आई निकाल लीजिए आप। देखिए आई किसके बारे में बात कर रहा है, आपको बात करनी है सॉलिड सिलेंडर के लिए। For solid cylinder, solid cylinder के लिए जो आई होता है, सिलेंडर का मतलब डिस्क से बनना। मैं दिखाऊं, जैसे ऐसे एक डिस्क है आपके पास, इस तरह के बहुत सारे डिस्क अगर ऐसे रखते जाएंगे तो क्या बन के आएगा आपको, एक दिखाई पड़ेगा, एक सिलेंडर बनना दिखाई पड़ जाएगा। तो इस तरह के बहुत सारे डिस्क एक ऊपर एक रख लीजिए तो आपको एक सिलेंडर बन जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि डिस्क का जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है वही सॉलिड सिलेंडर का होता है, एग्जैक्टली होता ही है। तो इसको भी लिख लीजिए, I equal to m r square by 2, ये होता है moment of inertia for solid cylinder.
सॉलिड सिलेंडर के लिए और डिस्क के लिए, दोनों के लिए सेम होता है। यहाँ आई कैलकुलेट करेंगे आप तो क्या आएगा 1/2, m की वैल्यू कितनी दी गई 20 और r की वैल्यू कितनी दी गई है, r की वैल्यू है 0.25 का स्क्वायर। इसको सॉल्व करेंगे, देखिए यहाँ 10 आ जाएगा, यहाँ से आएगा 25/100, 100 का स्क्वायर, तो कितना आएगा 10 इंटू 25 इंटू 25, नीचे आएगा 100 इंटू 100 आ गया। ठीक है, एक जीरो यहाँ से कैंसिल कर देंगे तो देखो कितना आएगा जाके, ये आएगा, सॉरी यहाँ देखो था हाँ 10 आया था, यहाँ से कितना आ जाएगा जाके, ये आ गया 625 और नीचे से आएगा कितना, ये आ जाएगा 1000 आ जाएगा। ठीक है, अब देखो यहां से डिवाइड करोगे इसको तो आ जाएगा 0.625। ये क्या आएगा, ये आया है आई, ये आया है केजी मीटर स्क्वायर आया अभी, ये आई की वैल्यू आ गई। अब यहां रख के देखिए क्या आएगा, पहला आंसर आप निकालने जा रहे हो काइनेटिक एनर्जी। काइनेटिक एनर्जी क्या आएगी 1/2 I, I omega square, I 1/2 और आई की वैल्यू ये है 0.625 इंटू ओमेगा की वैल्यू देखो कितनी है, ये है 100, 100 का स्क्वायर करेंगे आप, 100 इंटू 100 कर देंगे तो यहां से क्या होने वाला है देखो जरा सा, इसको हटाया मैंने, यहां आया 1000, ठीक, और देखो तो 1 2 3 0 मैंने कैंसिल कर दिए, ठीक, इसको कैंसिल कर लीजिए 5, कितना आ जाएगा जाके ये यहां से आ जाएगा 5 कैंसिल होकर के, तो ये मेरे पास आया 6 6 2 5 और एक जीरो कर देंगे, इसके बाद जीरो आ जाएगा, नीचे आया 2, तो देखो ये आ गया है 6250। इसको मैं ले सकता हूं कितना, इसको मैं लिख सकता था 31 31 लिख दूं और 25, ये आंसर इसका आ जाएगा जूल। काइनेटिक एनर्जी का ये आंसर आ जाएगा। यहां से ये काइनेटिक एनर्जी आपके पास आ जाएगी 3125 जूल। एक आंसर और चाहिए आपको, कौन सा चाहिए, एंगुलर मोमेंटम का। क्या आता है एंगुलर मोमेंटम, ये होता है L equal to I omega. I देखो आप ये निकाल चुके हो, आई की वैल्यू कितनी है 0.625 इंटू ओमेगा कितना है, ओमेगा है 100, 100 से मल्टीप्लाई करिए, इसको हटाइए यहां से आएगा 1000, दो जीरो यहां से उड़ा दीजिए, कितना आंसर आया L equal to ये आएगा 62 ये 625 अपॉन 10, तो यहां से आंसर आपको मिल जाता है कितना, 62.5। अब इसकी यूनिट क्या होती है, अब इसकी यूनिट देखेंगे, इसकी यूनिट क्या आएगी, एल की यूनिट लिखनी है एंगुलर मोमेंटम की, तो एंगुलर मोमेंटम की यूनिट क्या लिखेंगे आप? देखिए एंगुलर मोमेंटम की जो यूनिट होती है, एंगुलर मोमेंटम क्या होता है, ये मोमेंट ऑफ मोमेंटम होता है। तो मोमेंट ऑफ मोमेंटम का मतलब क्या हुआ, मोमेंट ऑफ मोमेंटम का मतलब क्या हुआ, यहां से इसकी यूनिट आप ऐसे बना सकते हो, मोमेंट ऑफ मोमेंटम ऐसे लिखो, देखो L equal to होता है R cross P, ये होता है RP। R की यूनिट क्या होती है, R की यूनिट होती है मीटर, और इसकी यूनिट क्या होती है kg metre पर सेकेंड। तो यहां से क्या आ जाएगा, kg metre square और सेकेंड की पावर 2 आ जाएगा। क्या आ जाएगा, kg metre square और सेकंड की पावर -1 कर लीजिए। ये भी यूनिट ले सकते हो और इसकी जगह पे जूल सेकंड भी लिखा जा सकता है। ठीक है, यहाँ पे आप जूल सेकंड भी लिख सकते हैं। जूल का मतलब ml² T की पावर -2, देखिए ऐसे होता है। इसकी यूनिट ये लिखिए या फिर जूल सेकंड लिख दीजिए, गलत नहीं है। क्यों, जूल का क्या होता है, जूल का होता है ml² T की पावर -2 और सेकंड का क्या होता है, सेकंड का होता है टी। दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा, ml² T की पावर -1 आ जाता है। मैंने जो लिखा हुआ है यहाँ पे जो लिखा है वो ml² T की पावर -1 ही है, तो आप जूल सेकंड लिख दीजिए तब भी सही है और ये यूनिट लिख देंगे तब भी सही है। ये मैंने आपको बता दिया। कभी कभी इस तरह का क्वेश्चन बन सकता है कि joule second is the unit of angular momentum. क्या हो सकता है, joule second is the unit of angular momentum, correct, ये ऑप्शन करेक्ट होगा।